Hello friends, Kiran the knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ये बहुत ही सुंदर और इजी डिज़ाइन। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बहुत जल्दी जल्दी बन के आता है और दिखने में बहुत सुंदर लगता है और आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि अपने Cardigan पे डालें, जैकेट पे डालें, Gents Sweater पे डालें, बच्चों के स्वेटर पे डालें, कैप पर डालें, बहुत सुंदर बन के आता है। और किसी कलर में भी बनाएं बहुत सुंदर बन के आएगा और बहुत जल्दी जल्दी बन के आएगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए ये मैंने तेईस फंदे लिए हैं। तो इसमें फंदों की कोई कंपल्शन नहीं है, कोई इसमें मल्टीपल्स नहीं है कि आपको इतने फंदे लेने हैं। आप अपने हिसाब से जितने आपने फंदे लिए हैं आप उसमें ये पैटर्न बुन सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये इजी सा डिज़ाइन है। ये मैंने देखिए इसमें एक उल्टे एक सीधे का बॉर्डर बनाया था। तो उसके बाद आप एक सीधी और एक उल्टी सिलाई, जैसे आप फंदे वगैरह बढ़ाते हैं तो उसके बाद आप इसको बुन सकते हैं। जब आप एक उल्टी और एक सीधी सिलाई के बाद इसको बुनोगे तो राइट साइड से इसको कैसे स्टार्ट करोगे, तो ये यहाँ से मैंने थोड़ा सा बुन रखा है। तो रो वन जो आएगी, रो वन से कैसे स्टार्ट करोगे आफ्टर बॉर्डर आप, इसमें देखिए बहुत सिंपल, दो आप फंदे सीधे बुनेंगे इसमें। इसकी स्टार्टिंग आपको ध्यान में रखनी है हर बार। देखिए दो सीधे बुन लिए यहाँ पे मैंने और एक मैंने ये ऐसे पर्ल वाइज उतार लिया है। फिर मैंने दो सीधे बुन लिए हैं, एक पर्ल वाइज उतार लिया है। स्टार्टिंग हर बार आपको ये याद रखनी है। ये देखिए मैंने यहाँ पे दो सीधे बुने थे, एक मैंने उतारा था, दो सीधे बुने, एक उतारा। अब ऐसे ही करते जाएंगे, दो इसमें बुनेंगे हम सीधे, दो सीधे बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, दो सीधे बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, जितने भी फंदे हों आपके पास, दो सीधे बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, दो सीधे बुनेंगे, देखिए ऐसे, एक स्लिप करेंगे, दो सीधे बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे। लास्ट में आपके पास जैसे भी आए कोई बात नहीं है, अगर आपके पास एक ही भी बुना हुआ फंदा आए या स्लिप करा हुआ लास्ट में आए कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो यहाँ पे आए हैं ये दो सीधे लास्ट में, देखिए यहाँ एक स्लिप किया, दो सीधे आए लास्ट में। अब आते हैं इसकी रॉन्ग साइड में। तो रॉन्ग साइड बहुत इजी है। ये देखिए जो आपने फंदे बुने हैं उधर से row wrong side row second, वो आप इसमें उल्टे बुनेंगे। ये देखिए उल्टे बुने मैंने दो फंदे जो मैंने उधर से सीधे बुने थे, और यहाँ पे जो स्लिप किया था उसको आपको पर्ल वाइज ऐसे स्लिप ही करना है। ये दो फंदे आपको उल्टे बुनने हैं इसको स्लिप करना है, उल्टे बुनने हैं, स्लिप करना है, उल्टे बुनने हैं, दो फंदे स्लिप करना है। ऐसे ही करते हुए ये आपको सेकंड रो जो है कंप्लीट करनी है। ये चार सिलाइयाँ मैं आपको थोड़ा अच्छी तरह से बता दूँगी, फिर थोड़ा थोड़ा बताऊँगी तो आप इजीली बुन लेंगे, तो थोड़ा सा फ़र्क रहेगा, बाकी सेम रहेंगी सिलाइयाँ। तो ये बहुत ही इजी है, उल्टे सीधे फंदों का ही करके आप इसमें बहुत सुंदर पैटर्न बना लेते हैं। तो ये मैंने सेकंड रो इसमें कंप्लीट कर ली है। तीसरी सिलाई है इसकी राइट साइड। तीसरी सिलाई में देखिए क्या करेंगे, जो आपने फंदे बुने हैं वो आपको उल्टे बुनने हैं। तीसरी सिलाई में ये मैंने उल्टा बुन लिया, एक दो मैंने उल्टे बुन लिए यहाँ पे। और जो आपका स्लिप करा हुआ फंदा है ये वाला देखिए, ये दोनों बार आपने स्लिप किया है, इसको आप सीधा बुनेंगे। बस यही करते जाएंगे इसमें, जो आपने बुने थे फंदे वो उल्टे बुनेंगे दोनों फंदे, और जो आपने स्लिप किया था फंदा वो आप सीधा बुनेंगे, उल्टे बुनेंगे और स्लिप करा हुआ फंदा आप सीधा बुनेंगे। बहुत ही इजी, उल्टे सीधे फंदे आप करके इसमें बहुत सुंदर सा पैटर्न तैयार कर लेंगे। देखेंगे आप अभी, देखिए ऐसे ये तीसरी सिलाई चली हुई है, इसमें स्लिप करा हुआ फंदा आपको सीधा बुनना है और जो आपके सीधे बुने हुए फंदे हैं जो आपने दोनों सिलाइयों में बुने हैं वो आपको इधर से उल्टे बुनने हैं। ये देखिए ऐसे करते हुए ये हमने तीसरी सिलाई इसमें कंप्लीट कर ली है। और फ्रेंड्स इसकी रॉन्ग साइड की चौथी सिलाई जो आएगी वो सारी की सारी उल्टी आएगी। देखिए ऐसे इसको पूरा का पूरा आप उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। ये चौथी सिलाई है इसकी पैटर्न की। देखिए फ्रेंड्स ये मैंने रॉन्ग साइड की सिलाई जो उल्टी बुन के कंप्लीट कर ली इसमें। अब ये चार सिलाइयाँ ही इसमें बार बार आएंगी, बस थोड़ा सा फ़र्क आएगा वो मैं आपको बता देती हूँ, सिर्फ स्टार्टिंग से आपको ध्यान रखना है। अब इसकी ये पांचवी सिलाई है तो अब डिब्बी चेंज होगी। इसमें देखिए कैसे करना है आपको। पहले तो आपने बुने थे दो फंदे सीधे फर्स्ट रो में, इसमें क्या करेंगे आपको क्या करना है, एक फंदा सीधा बुनना है। तो यहाँ पे ये वाला फंदा पहले आपने स्लिप किया था, अब इससे जस्ट पहले वाला ये वाला आपको स्लिप करना है। एक फंदा सीधा बुनना है, एक आगे स्लिप करना है, फिर वैसे ही चलते जाना है। ये देखिए फिर आप दो फंदे सीधे बुनेंगे। इसका सिर्फ स्टार्टिंग का है। अब एक फंदा आपने सीधा बुन लिया, एक स्लिप कर लिया, फिर दो फंदे सीधे बुन लिए, एक आप स्लिप कर लेंगे, फिर यही सिलाई आपकी पूरी चलती रहेगी। दो फंदे आप बुन लेंगे, एक आप स्लिप कर लेंगे। सिर्फ स्टार्टिंग का है वो मैंने आपको बता दिया, बाकी सिलाई ऐसे ही कंप्लीट करेंगे आप। देखिए फ्रेंड्स, इसकी लास्ट में आगे हम यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमने पहले स्लिप किया था फंदा, उसके जस्ट पहले वाला आपको स्लिप करना है। तो यहाँ पे ये मैंने स्लिप कर लिया है। अब यहाँ पे ये देखिए दो फंदे मैंने बुन लिए हैं और अब लास्ट पे ये स्लिप करने वाला है, तो कोई बात नहीं, आप इसमें लास्ट का फंदा ऐसे स्लिप कर लेंगे। तो अब आते हैं हम इसकी छठी सिलाई में। तो ये स्लिप करा हुआ फंदा है, इसको ऐसे ही उतार देंगे। तो यहाँ पे वैसे ही करते जाएंगे, दो फंदे ऐसे उल्टे बुन लेंगे जो बुने हुए हैं और जो स्लिप करा हुआ है, ये देखिए ये स्लिप करा हुआ है, इसको ऐसे ही उतार लेंगे। दो फंदे बुन लेंगे, वैसे ही आपको बुनते जाना है। थोड़ा थोड़ा मैं बता देती हूँ, ये देखिए ऐसे। तो ये ऐसे ही ये रो कंप्लीट कर लीजिए, मैं करती हूँ फिर दिखाती हूँ। सातवीं सिलाई में हम ये इसकी राइट साइड है, देखिए बुनने का तरीका वैसा ही रहेगा, सिर्फ ये जगह थोड़ी सी चेंज होती है इसमें। आपको क्या करना है, ये पहला एक फंदा आपका ये बुना हुआ था, ये उल्टा बुन लेंगे, आगे आपका स्लिप करा हुआ फंदा है तो इसको आप सीधा बुनेंगे। ये देखिए ऐसे बुनने का तरीका वैसे का वैसे रहेगा। ये देखिए अब आपके दो फंदे ऐसे उल्टे आ जाएंगे जो आपने बुने हुए हैं, और जो आपका दो बार स्लिप करा हुआ फंदा है वो आपका सीधा आ जाएगा। दो फंदे उल्टे आ जाएंगे बुने हुए, सिर्फ इसकी जगह चेंज होती रहेगी, बाकी इसका बुनने का तरीका सेम रहेगा। ये देखिए अब आप देख सकते हैं, मैं नीचे से आपको दिखाती हूँ। पहले आपका स्लिप करा हुआ फंदा ये था, अब जस्ट एक पहले रखा तो यहाँ आ गया। ये देख सकते हैं आप, पहले स्लिप करा हुआ फंदा ये था, फिर यहाँ आ गया। तो ऐसे ही इसकी जगह चेंज होगी। ये आप रो बुन लीजिए, मैं बुन लेती हूँ फिर दिखाती हूँ। देखिए इस सिलाई की लास्ट में है, यहाँ पे ये दो फंदे उल्टे बुन लिए मैंने जो बुने हुए थे, और लास्ट में इसका फंदा था जो आपने स्लिप किया था, तो इसको आप ऐसे बुन लेंगे। तो ये रो हमारी कंप्लीट होती है सातवीं। अब आठवीं सिलाई फ्रेंड्स इसमें सारी की सारी उल्टी आएगी, जैसे हमने पहले भी डाली है, चौथी सिलाई उल्टी डाली थी। चार चार सिलाइयों का ये है पैटर्न, चार सिलाइयों में आ जाता है। ये देखिए ये आप सारी की सारी ऐसे उल्टी बुन के कंप्लीट करेंगे। तो ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स इसमें आठ सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं, आप देख रहे हैं पैटर्न आ रहा है। तो अब हम इसकी नौवीं सिलाई में हैं। तो यहाँ पे ये देखिए हमने ये वाला फंदा स्लिप किया था पांचवी सिलाई में। अब यहाँ पे हम पे इसमें आ गया फर्स्ट फंदा स्लिप करने के लिए। तो यहाँ से ये फर्स्ट फंदा हम स्लिप कर लेंगे ऐसे, देखिए जस्ट उसके पहले वाला। तो यहाँ पे अब बुनेंगे हम दो फंदे सीधे वैसे का वैसे ही।
फिर हम एक फंदा स्लिप करेंगे। आप देख रहे हैं जस्ट पहले वाला फंदा, दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। तो ऐसे ही ये पूरी रो कंप्लीट करेंगे। अब लास्ट में आपका कहीं भी आएगा, कोई चक्कर नहीं है। रो नंबर नाइन की लास्ट में हम यहाँ पे मैंने ये फंदा स्लिप कर लिया, आप देख सकते हैं इसके जस्ट पहले वाला। और यहाँ पे ये देखिए एक और ये दो फंदे बुन लिए हैं। अब स्लिप करा हुआ फंदा यहाँ पे आया है। लास्ट में कोई भी दिक्कत नहीं है, कहीं भी आए तो ये लास्ट में आपका एक बुना हुआ फंदा आ जाएगा। अब इसकी रो टेन है, तो रो टेन में फ्रेंड्स आप वैसे ही करोगे, जो बुने हुए फंदे हैं वो उल्टे बुनेंगे। एक है लास्ट में, ये उल्टा बुन लिया हमने, यहाँ ये स्लिप करा हुआ है, इसको हम स्लिप कर लेंगे दोबारा, दो उल्टे बुन लेंगे। देखिए ऐसे ये स्लिप करा हुआ फंदा है, इसको स्लिप कर लेंगे, दो उल्टे बुन लेंगे, बहुत ही इजी। और स्लिप करा हुआ स्लिप करेंगे। तो ऐसे ये सिलाई कंप्लीट करते हैं। मैं कर लेती हूँ फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सीधी साइड में आगे हम इसकी ग्यारहवीं सिलाई है, ये हमारा स्लिप करा हुआ फंदा था तो इसको हम बुन लेंगे ऐसे सीधा, देखिए ऐसे। और ये जो बुने हुए फंदे हैं दो, इनको हम उल्टा बुन लेंगे, देखिए ऐसे। और स्लिप करा हुआ फंदा देखिए फ्रेंड्स ये है हमारा, इसको हम बुनेंगे सीधा। बुनने का तरीका वैसे ही रहेगा, सिर्फ जगह चेंज होगी इसकी। देखिए दो फंदे हम उल्टे बुन लेंगे, इसकी स्टार्टिंग का ही थोड़ा रहता है, बाकी ये बहुत इजी है। तो ये देखिए ऐसे ऐसे ही करते हुए ये पूरी रो कंप्लीट करते हैं। रॉन्ग साइड में आगे इसकी हम बारहवीं सिलाई है, तो ये देखिए फ्रेंड्स इसको हम सारे के सारे उल्टी बुन के कंप्लीट करेंगे ऐसे। तो ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, बारह सिलाइयाँ इसमें कंप्लीट हो चुकी हैं। इसमें तीन डिब्बियाँ बन चुकी हैं, चार, चार और चार की। तो इसको आपको क्या करना है, अब बारह सिलाइयाँ जो मैंने आपको बुन के बताई हैं रो नंबर वन से लेके रो नंबर बारह तक, आपको ये आगे आगे रिपीट करते जाना है, तो आपका ये पैटर्न चलता जाएगा। मैं आपको रो वन थोड़ी सी बताती हूँ इसके दोबारा, देखिए कैसे करेंगे। हमने क्या करा था, रो वन में दो फंदे हमने सीधे बुने थे, फिर से वैसे स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए आप देख सकते हैं कि हमें क्या करना है, हमें जो स्लिप करा हुआ फंदा है उसके जस्ट पहले वाला करना है। तो अब यहाँ पे कोई है नहीं तो फिर से वैसे ही शुरू हो जाएगा। दो हमने सीधे बुन लिए, ये हम स्लिप कर लेंगे। तो ये बारह सिलाइयाँ जो हैं ये आप आगे आगे रिपीट करते जाएंगे तो आपका पैटर्न चलता जाएगा। तो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स यहाँ पे कि आपने उल्टे सीधे फंदे बुनते हुए कितना सुंदर पैटर्न तैयार कर लिया है। ये देखिए मैं अभी आपको दिखाती हूँ।
देखिए, ये उल्टे सीधे फंदे बुनते ही आपने कितना ये सुंदर डिब्बियाँ डिब्बियाँ ये तैयार कर ली हैं। तो आप इसको किसी भी स्वेटर पे डालिए, किसी भी कलर पे डालिए, ये डिब्बियाँ डिब्बियाँ बहुत सुंदर बन के आएगी। अब आप भी बनाइए और please subscribe, like and share. Thank you.